नमस्कार साथियों, आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और आप सभी लोगों ने इन्हें सुना भी होगा और आप सभी लोगों ने इन्हें देखा भी होगा और आप लोग इनके बारे में जानते भी होंगे। जगदीप धनखड़ है और अभी हमारे देश के उपराष्ट्रपति बन चुके हैं। तो इनके बारे में हम लोग विस्तार से बात करेंगे और उपराष्ट्रपति पद पर भी हम लोग बात करेंगे। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब आपके एग्जाम में इनसे क्वेश्चंस या राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति से क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। और वैसे भी हमारे देश के अगर उपराष्ट्रपति बने हैं तो उनके बारे में एक सामान्य जानकारी आपके पास जरूर होना चाहिए। और कुछ पिक्चर्स और देख लीजिए। ये आप देखिए प्रधानमंत्री मोदी साहब हैं, ये आप देखिए जगदीप जगदीप धनखड़ साहब हैं, ये जे पी नड्डा साहब हैं, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अभी वर्तमान में। और ये भी देख लीजिए रक्षा मंत्री हैं आपके, ठीक है, ये प्रधानमंत्री साहब। और कहते हैं कि राजदीप धनखड़ को उनकी एक तरह से पुरस्कार के रूप में ये पद मिला है। पुरस्कार के रूप में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इसमें जिस पार्टी का इसके पास बहुमत है उसकी आप देखिए जिस पर भी कृपा होती है वही उपराष्ट्रपति बन जाता है। और जिस तरह से इन्होंने पश्चिम बंगाल का राज्यपाल रहते हुए काम किया, ममता बनर्जी से आप देखिए इनकी हमेशा तकरार बनी रही है। कहते हैं कि उसी का इनाम इन्हें ये मिला है। और पश्चिम बंगाल को अगर आप लोग देखना चाहें तो देखिए ये हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप लोगों को पश्चिम बंगाल देखने को मिल जाएगा। और इसकी राजधानी की अगर हम लोग बात करें तो कोलकाता है। देखिए उड़ीसा से इसकी सीमा लगती है, झारखंड, बिहार, सिक्किम और असम, पांच राज्यों से इसकी सीमा लगती है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल, भूटान और बांग्लादेश, तीन देशों से लगती है। और यहाँ विधानसभा में अगर हम लोग सीटों की बात करें, कहाँ, पश्चिम बंगाल में, तो दो सौ चौरानवे सीटें देखने को मिलेंगी। लोकसभा में बयालीस सीटें हैं, राज्यसभा में सोलह सीटें आपको देखने को मिल जाएंगी। चलिए अब हम लोग इनके बारे में बात कर लेते हैं, जगदीप धनखड़ के बारे में। इनका जन्म 18 मई उन्नीस सौ इक्यावन को होता है और उनके पिता चौधरी गोकुलचंद धनखड़ खेतीबाड़ी करते थे। और इनकी कहानी आप लोग सुनकर एक मोटिवेट मोटिवेशन भी पा सकते हैं। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा सैनिक स्कूल चित्तौड़गढ़ से पूरी की और फिर राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर से स्नातक की उपाधि प्राप्त की है।
और राजस्थान को देख लीजिए, राजस्थान से इनका संबंध है। जयपुर इसकी राजधानी राजस्थान की। और आप देखेंगे इसकी सीमा, आप देखिए गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब से लगती है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लग रही है। आप देखेंगे विधानसभा में यहाँ 200 सीटें हैं, कहाँ? राजस्थान में। और आपकी राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं। और क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है आपका राजस्थान, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। फिर आप देखेंगे कि धनखड़ ने अपनी प्राथमिक शिक्षा किठाना गांव के स्कूल में पूरी की। वह इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बी आर्बिट्रेशन पेरिस के सदस्य भी रह चुके हैं। वह राजस्थान की सियासत का एक वक्त का चर्चित चेहरा भी रह चुके हैं और वे सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता और राजस्थान हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। और स्वर्गीय श्री गोकुल चंद और केसरी देवी के बेटे जगदीप चार भाई बहनों के में दूसरे नंबर पर हैं। उनके एक बड़े भाई और छोटे भाई बहन भी है। साल उन्नीस सौ उन्यासी में उनकी शादी सुदेश धनखड़ से हुई थी। उन दोनों की दोनों की एक बेटी है कामना, और जिनकी शादी आप देखते हैं कार्तिकेय वाजपेयी से हुई थी, तो ये भी याद रखिएगा। कांग्रेस में भी ये रह चुके हैं। और वैसे भी हमारे देश के नेताओं के बारे में कहना कि किसी एक पार्टी का हमेशा बने रहेंगे बड़ा मुश्किल है, कभी भी किसी भी पार्टी में वो शामिल हो सकते हैं। राजस्थान में जाटों को आरक्षण दिलाने में उनकी अहम भूमिका रही है जगदीप धनखड़ की। धनखड़ खुद राजस्थान की जाट बिरादरी से आते हैं और इस समुदाय में धनखड़ की अच्छी खासी साख है। उन्नीस सौ उन्यासी से इक्यानवे के दौरान राजस्थान में झुंझुनू लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से नौवीं लोकसभा में जनता दल का प्रतिनिधित्व करते हुए संसद सदस्य रहे हैं। और लोकसभा सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। और देखिए अधिकतम उम्र कोई नहीं रखी गई है इसके लिए। और इसका आप देखते हैं कि चुनाव कैसे होता है, डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी अठारह साल हो चुकी है तो आपका भी वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। उन्नीस सौ तिरानवे से अंठानवे के दौरान दसवीं विधानसभा राजस्थान में किशनगढ़ राजस्थान से विधानसभा के पूर्व सदस्य और राजस्थान यानी कि ये विधानसभा सदस्य भी रह चुके हैं। और विधानसभा सदस्य बनने के लिए भी आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम कोई उम्र की सीमा नहीं है। और आप देखिए कि इसका चुनाव भी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है, मतदाताओं के द्वारा होता है। और फिर 2003 में धनखड़ बीजेपी में शामिल हो और हो गए और अजमेर की किशनगढ़ से विधायक बने, एमएलए बने। चंद्रशेखर सरकार में मंत्री भी रहे। जगदीप धनखड़ ने राजस्थान के बार काउंसिल में वकील के तौर पर कैरियर की शुरुआत की। इसके बाद 1990 से सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करना शुरू किया और साल उन्नीस सौ उन्यासी में आप देखिए जैसा कि उनकी शादी हुई स्वदेश से और ये उन्नीस सौ नवासी में झुंझुनू से सांसद बनते हैं और उसके बाद चंद्रशेखर सरकार में मंत्री भी रहते हैं। 2019 में 30 जुलाई 2019 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्हें पश्चिम बंगाल का राज्यपाल नियुक्त किया गया था। और आप सभी जानते हैं कि उस समय जो भी राष्ट्रपति रहता है वही राज्यपाल की नियुक्ति करता है।
और उस समय आप देखिए कि कौन थे राष्ट्रपति, रामनाथ कोविंद। और अभी वर्तमान में जब हम लोग बात कर रहे हैं तो द्रौपदी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति नई बन चुकी हैं हमारे देश की। और राष्ट्रपति की बात करें तो आप संविधान का अनुच्छेद बावन पढ़े होंगे, भारत के एक राष्ट्रपति होता है। और अनुच्छेद चौवन पढ़े होंगे, इसमें भारत के निर्वाचन राष्ट्रपति के चुनाव की बात होती है। और जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति चुनाव जीते हैं अभी, और कुल 725 मतों में से 528 वोट मिले हैं इन्हें। और मार्गरेट अल्वा जो विपक्ष की उम्मीदवार थे उन्हें 346 वोटों से इन्होंने हराया। और भारत के निर्वाचन निर्वाचित चौदहवें उपराष्ट्रपति के रूप में इन्होंने शपथ ली है। अब आप लोगों के मन में ये आ रहा होगा कि उपराष्ट्रपति के बारे में, तो संविधान का अनुच्छेद अगर तिरसठ आप लोग पढ़ें तो भारत के एक उपराष्ट्रपति होते हैं, ये कहा गया है। और आप देखेंगे संविधान में उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान अमेरिका के संविधान से लिया गया है। और भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, लेकिन राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, ये भी जरूर याद रखिएगा। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है और इससे मतदान का अधिकार भी नहीं है। जब आप देखते हैं कि राज्यसभा के सदस्य नहीं होंगे तो वहां मतदान कैसे करोगे, लेकिन लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा सदस्यों में से ही चुना जाता है और उसे वोट देने का अधिकार भी होता है। अगर हम लोग इसके क्या होनी चाहिए व्यक्ति में क्वालिटी मतलब अर्हताएं, तो आप देखें भारत का नागरिक हो, अगर उपराष्ट्रपति आपको बनना है, पैंतीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, वह राज्यसभा का सदस्य बनने के आहट हो, यानी कि वो राज्यसभा सदस्य बनने की योग्यता रखता हो, राज्यसभा सदस्य रहना होना जरूरी नहीं है। और निर्वाचन के समय वह किसी लाभ के पद पर भी ना हो, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और उपराष्ट्रपति अपना पद ग्रहण करने से पूर्व राष्ट्रपति या उसके द्वारा नियुक्त किसी व्यक्ति के समक्ष आप देखिए कि शपथ लेता है। उपराष्ट्रपति की पदावधि आप देखते हैं पाँच साल की होती है। उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे दे सकता है? राष्ट्रपति साहब को दे सकता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और संविधान का अगर भाग आप लोगों ने पांच पढ़ा होगा तो इसमें आप लोग संविधान अनुच्छेद तिरसठ से आपका देखिए अनुच्छेद इकहत्तर तक ये आपके उपराष्ट्रपति से ही संबंधित है। एक बार बता देता हूं, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो उसमें पूछा जा सकता है। तो संविधान का तिरसठ क्या कहता है? भारत का उपराष्ट्रपति की बात करता है। अनुच्छेद चौंसठ उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना बात करता है। अनुच्छेद पैंसठ राष्ट्रपति के पद में आकस्मिक रिक्ति के दौरान उसकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति का राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना, उसके कृत्यों का निर्वहन करना। यानी कि कहने का मतलब है कि जब राष्ट्रपति नहीं है, किसी भी कारण से वो पद खाली है, तो उपराष्ट्रपति उस पर काम करेगा। अनुच्छेद छियासठ राष्ट्र उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की बात करता है और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है इसमें लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य भाग लेते हैं। ठीक है, अनुच्छेद अगर आप लोग सड़सठ में जाएंगे तो इसमें उपराष्ट्रपति की पदावधि कितनी होगी इसकी बात करता है। अनुच्छेद अड़सठ उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पद की रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन के समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि की बात करता है। मान लीजिए कि उपराष्ट्रपति का पद ही किसी कारण से खाली हो गया तो उसका किस तरह से पद भरा जाएगा। अनुच्छेद उनहत्तर उपराष्ट्रपति द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान की बात करता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अनुच्छेद आप देखिए सत्तर अन्य आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति के कृत्यों के निर्वहन से संबंधित है आपका। तो इस तरह से जगदीप धनखड़ की कहानी सामने आती है। और आप लोग क्या करिएगा कि और भी किसी के बारे में अगर आपकी जानने की दिलचस्पी है तो आप लोग उसका नाम नीचे लिख सकते हैं। और वैसे भी आप देखते हैं कि हाँ, जो भी हमारे देश में चर्चा में रहता है, दुनिया में कहीं भी कोई व्यक्ति चर्चा में रहता है तो उसके बारे में हम लोग बात करते रहते हैं समय समय पर। ठीक है।